हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका NeedleCraft With PS में। तो सबसे पहले मैंने बकरम लगा हुआ चौकोर कपड़ा लिया है। देखिए मैंने सेम कलर का कपड़ा लिया है, आप चाहें तो डिफरेंट कलर का भी ले सकते हैं। और सीडी की नाप का हम उस पर आकार बना देंगे पेन से। अब बनाए गए निशान के ऊपर ही हमें सिलाई लगाना है। देखिए मैं सिलाई लगा रही हूँ, थोड़ा सा जगह हमें छोड़ देना है पलटने के लिए। देखिए सिलाई लगाने के बाद हम धागा काट लेंगे और किनारे के कपड़े को भी काट के निकाल देंगे और किनारे पे छोटा-छोटा कट लगा देंगे। अब जो जगह हम छोड़े हैं थोड़ा सा, देखिए अब वहीं से हम इसको पलट लेंगे। देखिए जैसे मैं पलट रही हूँ ऐसे ही हमें पलट के सीधा कर लेना है कपड़ा। अब उंगली की सहायता से हम किनारों पे हल्का हल्का प्रेस करेंगे जिससे बिल्कुल परफेक्टली बैठ जाएगा। अब जो जगह छूटा है जिस पे हमें सिलाई लगाना है उसे अंदर की तरफ करते हुए देखिए बिल्कुल परफेक्टली अंदर की तरफ करेंगे और सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो सुई धागे से भी सिलाई लगा सकते हैं, मैं मशीन से ही सिलाई लगा रही हूँ। अब साथ ही हम इसके किनारों पे भी सिलाई लगा लेंगे। देखिए उसको अंदर करते हुए अब किनारों पे भी हम सिलाई लगा लेंगे। किनारों पे सिलाई लगाने से ये बिल्कुल अच्छे से बन जाता है, इसकी फिनिशिंग अच्छी आती है। देखिए गोला बिल्कुल बन के तैयार है। अब हम अपनी पसंद का मोती लेंगे और सुई धागे की मदद से हम मोती को लगाएंगे। तो पहले मैं किनारों पे एक मोती लगा रही हूँ। देखिए ये मोती आप बिल्कुल किनारे पे लगाएं। उसके बाद हम एक इंच नाप के, देखिए सेंटीमीटर से 1.5 सेंटीमीटर नाप का एक कागज़ ले लेंगे, जिससे हमें बार-बार नापने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और मोती को उसी नाप के अनुसार हम लगाते जाएंगे किनारों पे। देखिए मैं जैसे लगा रही हूँ, मैंने सारी मोती ऐसे ही लगा ली है। अब हम धागे को धीरे-धीरे खींचते हुए इसे गोलाकार बनाएंगे। देखिए मैंने अच्छे से इसको खींच लिया है। खींचने से ये बिल्कुल गोलाकार बन जाएगा। अब मैं धागे को बांध के और काट के निकाल दूंगी। देखिए जिससे ये बिल्कुल एक पोटली की तरह बन जाएगा। देखिए हाँ, बहुत ही खूबसूरत लगेगा, बिना सिले बिना किसी झंझट के ये बन के तैयार है। आप इसमें सिलाई का कोई सामान रख सकते हैं या फिर अपनी पसंद का कोई छोटा-छोटा सामान रख सकते हैं। देखिए ये देखने में बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। इसे सजावट के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें छोटे-छोटे फूल रख के आप अपनी पसंद का इसमें कोई भी चीज़ छोटा-छोटा रख सकती हैं। Thanks for watching.